गुड आप्टरनून मित्रों सार्था कर्मेंट जाप पॉइंट यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है एक बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज मिल रही है आप लोगों के लिए चैन बोर्ड ने टीजी टी और प्रवक्ता के सेश बिसियों का रिजल्ट एना आइसी को भेज दिया है है और आज जो आज जो वैठक में चर्चा हुई उस चर्चा के बिंदूओं पर हम प्रकाश डालने का प्रयात ने करते हैं जिससे आपको आपके समस्त सवालों के जवाब मिल जाएंगे पहला पॉइंट यह है कि टीजी टी का परड़ाम जारी करन के बाद वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को कैसे अपनाया जाए दूसरा टीजी टी का परड़ाम बिवादों में ना आए जो हाई कोड में केस चल रहा है उसके लपेटे में ना आए इसका पूरा ख्याला रखा जाए तीसरा टीजी टी के परड़ाम जारी होने के बाद जैस आए तो अगर पहले आ जाता है सुनवाई के तो सबसे बड़ी चीजी है कि सरकार अपने काउंटर का चैन बोर्ड अपने काउंटर का बचाओ कैसे करेगी क्यांकि जो काउंटर में जो मतलब इनों ने वो किया है दिया है कि हम जो किसी भी तरीके के भ्रस्टाचार के और सबसे बड़ी चीजी है कि जो 650 विद्यार्थियों ने परिक्षा छोड़ दी थी तो उन विद्यार्थियों की परिक्षा कप कराई जाए अगर परिक्षा होती है तो उनको जो है किस तरीके से रिजल्ट में सामिल किया जाएगा उनका नार्मलाइजेशन कैसे होगा उ जो मान लिजे कि पेपर आसान बन गया तो उनकी मेरिट तो टंग जाए गया जो इधर के विद्यार्थि बिचारे हैं वो मतलब जो है लटक जाएंगे तो बैलेंस कैसे करता है आयो यह मतलब इस चीज की मुद्दे को लेकर के भी बहुत गहरी मन्थर की गई है चैन बोर् इन सेरे प्रणामों को कब अपलोड करती है वो चैन अपलोड करने के बाद चैन बोर्ड के डिजिटल सिगनेचर का इंतजार करेगी अध्धा चाह सच्चिव जो है मतलब उस पे डिजिटल सिगनेचर करते हैं तब रिजल्ट जो है पब्लिस होता है तो आपको बहुत जल होगा है तो वो अपलोड होगा ही और अपलोड होगा तो आपके सामने पब्लिस होगा ही है ना और जो सुचना मिल रही है कि इस बार का जो रिजल्ट बनने चल रहा है जो बना है रिजल्ट वो एतिहासिक एतिहासिक होने चल रहा है आपके कुछ बिसे कुछ बिसे में हम सबसे बड़ा फैक्ट जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है सामाजी विग्यान के लिए और देखा जाए तो सामाजी विग्यान विशाही सरवाधिक विवाधित से विराय इसमें विवाध की स्थितियां बहुत ज्यादा मतलब आती है है ना तो इस विज़े का परणाम इस ब इसके बीच में जो अभ्यर्थी हैं, उनका चयन सत प्रतिसत होने जा रहा है, यह आपको आपको हम कनफर्म बता दे रहे हैं, ठीके, और उसके बाद नमबर आता है, आपके ग्रेविज्ञान का, ठीके ना, ग्रेव विज्ञान का जो रिजल्ट है ये थोड़ा सा मतलब की पेपर इसमें फाल्ट वाले कुस्टनों की संख्या थोड़ी सी ज्यादा है लेकिन इसका भी परणाम 390 से ले करके ये 405 तक जो है मतलब विद्यार्थी अपने आपको चैनित मान कर बैठ सकते हैं उसके बाद जो मतलब की आपका संस्कृत का रिजल्ट है संस्कृत का बहुत सारे विद्यार्थी संस्कृत को लेकर के परसान है तो हम यह कह देना चाहते हैं कि संस्कृत का रिजल्ट 440 से 470 के बीच में रहने जा रहा है सबसे हाइस्ट प्रणाम इसी का होने जा रहा है इसे से भी हाइस्ट प्रणाम एक्ठनू है है ना देखा जाएगा फिर उसके बाद हिंदी का नमबर आता है हिंदी को लेकर के बहुत मतलब जो है विद्ध्यार्थी वो करते हैं कि सर इतनी मेरिट नहीं जाएगी जितनी आपने बताई हम उनको गूड नियूज देना चाहते हैं तीन सो पैंसर्ट ले करके तीन सो असी के बीच में परणाम रहने वाला है जो सूचना हमें प्राप्त हुए इसके कार्डिंग में दे रहा हूं और बहुत सारे विद्ध्यार्थी हैं उनका कि आपके घर में जो है वो चैर्ण बोर्ड का मीटिंग होती है तो भाई हम आप आपको बताना देना चाहते हैं हम अपने घर में नहीं तो हम अपने कालेज का आफिस में बैठे थे थे थोड़ा सा इंटरवेल हुआ लंच उटाइम हुआ भोजन लेके जाते नहीं है इसलिए जो है थोड़ी सी सूचना मिली तो हमने का आपको अपडेट दे देते हैं घ अब आपकी तर्पीटिशन दे करके ही हम जो इसको हासिल किया है तो आप आप हमें डियरेक्टर गरा की उपादिना दीजे हम डियरेक्टर टरेक्टर नहीं है और द्र शिर्प एक आम छात रहे हैं एक आम टीचर रहे हैं एक आम टीचर हैं वरतमान में और सिर्फ और सिर्फ अपने करतब्यों का निर्वान कर रहे हैं चलिए ये सूचना तो मतलब आप की हो गई ठीक है और सबसे बड़ी चीज यह है कि आपको बहुत ही गजब का रिजल्ट है इस बार मिलने चल रहा है फाइदा है पावबारा है है जैसे माह भारत में सब्सक्षाइब बॉलता है बहुंता है बहुति इस बार रिजघ्व वरताउ मतलब वड़ बॉलक पही पहुंताई आपके चेहरे पे प्यारी सी स्माइल जरूर आएगे TGT का रिजिल देखने के बाद और निरासा आपको नहीं होगी यह मेरा पूरा यकीन है चलिए आज इसक्रम में Tate और Super Tate का हम बैच स्टार्ट करते हैं और बालमनों विज्ञान Tate Super Tate के लिए प्रसनोतरी इंपार्टन प्रसनों की सिंखिला धड़ा धड़ा प्रसनोतरी लेकर के आ गये हैं और इसमें जो हैं मतलब आपको प्रसन बताया जाएंगे उसके ताड़ा ताड़ उत्तर बताया जाएंगे तो आप इसको नोट करते हुए चलेंगे और जो मतलब होगा आप इसको देख करके प्रसनों को नोट कर लिजेगे बहुत इंपार्टन प्रसन है और ऐसे ही प्रस करके मैथ में आपकी रुची अगर नहीं होगी तो आप मैथ में रुची आपकी अथपन हो जाएगी और आप कुष्चन को करने के लिए उतावले हो जाओगे कि हम भी कर सकते हैं मैथ का कुष्चन ऐसे की मतलब आपको ट्रिक बताएंगे हम मतलब है टर्मन इसका एंसर होगा टर्मन टर्मन ने बुद्धि लब्दी का सिद्धान दिया था बुद्धि मापन का सिद्धान किस ने दिया था तो इसका जो है एंसर होगा बिने सूज की अंतर दृष्टी का सिद्धान किस ने दिया था सूज भूज की अंतर दृष्टी का सिद्धान किस ने दिया था इसका राइट अंसर होगा कोहलर प्रयोग इन्होंने किस पर किया था मतलब कभी कभी पूछ लेता है आपसे कि कोहलर ने अंतर जो सुझ भूज की अंतर दिश्ट का सिद्धान दिया था उन्होंने किस पर प्रयोग किया था तिये इन्होंने बनमानुस पर प्रयोग किया था ठीक है ना केला वाला बनमानुस है ना और अगला देखते हैं मनोव इसले स्वनात्मक सिद्धान्त किस ने दिया था सिगमन फ्रायड ने एंसर है इसका संग्यानात्मक विकास के प्रतिपादक कौन है जीन प्याजे बहुत बार पूछता है ऐसे कोस्टन और आपको टेट और जो है मतलब कि आपको सुपर ट इन दोरों के लिए बेहद महात्पूर्ण हैं तो जीन प्याजे इसका एंसर है संग्यानात्मक विकास के प्रतिपादक प्रसनावली विदी के जनक हैं वुडवर्थ आपको ये भी प्रसन काफी बार मतलब देखने के लिए मिला है तो आप इसको नोट डाउन करते चलिए अनुबंदन का सिद्धान किसे ने दिया था पावला ने दिया था अनुबंदन का सिद्धान सिक्षण कोज भी दी सिक्षण कोज भी दी आंस्टांग ने डाल्टन योजना भी दी हेलन ने खेल भी थी हेनरी कुक ने अनमानसिक्ता का सिद्धान ग्रिगर जार मेंडल है प्रबिलों का सिद्दांत हाल ने किंडेर pushed गार्टन सिद्दांत प्रोबलन प्रथम मनोव्य ज्यानिक लैब किस ने बनवाया था बिलियम वूंट रंट रंड र्यन वूंट रंड र चिन अधिगम का सिद्दान किस ने दिया था टालमन ने प्रोजेक्ट प्रणाली किस ने दिया था प्रोजेक्ट प्रणाली का सिद्दान किस ने दिया था पैट्रिक किल पैट्रिक ने परामपरागत सब्वता का सिद्दान किस ने दिया था पाउलाओ ने मूल प्रवितियां संपूर्ण मानो ब्योहार की चालक है यह कथन किसका है कुछन देखिएगा मूल प्रवितियां संपूर्ण मानो ब्योहार की चालक है यह कथन किसका है तो एंसर होगा इसका मैक डूगल संकेद अधिगम को किस रूप में जाना जाता है संकेत अधिकाँ को किस रूप में जाना जाता है परमपरागत सम्मिता का अधिगम सिद्धान इस रूप में जाना जाता है और जो गेने इसके प्रतिपादक हैं ठीक है ना किसी पहलू में मानसिक स्वास्त की विदियां बताई जाती हैं स्वास्त की मानसिक स्वास्त की बहुत ही महत्पूर्ण कुस्टन होने जा रहा है टेट और सुपर टेट के लिए ठीक है तो आप इसको मतलब कि नोट का लिजे डाउनलोग अपने नोट बुक में ठीक है चलिए धड़ा धड़ा प्रसनोत्री फटा पड़ देखते हैं और इसको मतलब देखिएगा ब्यक्त के सुभाविक्स विकास को क्या कहा जाता है अभिवरिद्धी कहा जाता है नोट डाउन कर लिजेगा विकास का अधिगम विकास का अभिपराय क्या है विकास का क्या अभिपराय होता है एंसर है इसका जिस प्रक्रिया में बालक परिपक्वता की ओर जाता है उसे विकास कह करते हैं है अगला कोश्चन देखिए अगला कोश्चन देखिए रास का इनसार विकास क्रम में किसोरा वस्था का काल क्या माना गया है रास ने किसोरा वस्था का काल क्या माना है तो बारा से अठारा वर्स की आयो यह बहुत बार रिपीटेट कोश्चन होता है टेट और आज आते हैं जिन्हों ने ब्यक्ति-को विकास के आरम करने के समय में प्रभावित किया है या कथन किसका है या परिवासर न दी है यह वुड़ वर्थ ने दी है यह परिवासर आप नोट डांटकर लीजेगा परिवासाओं से उसे इदांतों से बहुत प्रसंद बनते हैं व यह कथन किसका है यह कथन हार लाग का है प्रस्ण जो है परिभासा है आप नोट डाउन कर लीजिएगा ठीक है सहचिक दृष्षिसे बालक के विकास की अवस्था क्या है सहचिक दृष्षिसे बालक कब मतलब जो है विकास करता है तो इसमें आता है सहस्व अवस्था बाल्य ही महतपूर्ण है चलिए अगला कुशन देखते हैं सैस्वा वस्था की प्रमुक मनोबैग्यानिक विशेष्था क्या है अनुकरान का मूल ये इसकी प्रमुक मनोबैग्यानिक विशेष्था है सैस्वा वस्था में सीखने की प्रक्रिया का सुरूप क्या होता है तो सीखने क प्रक्रिया जो है बहुत तीब्र होती है है ना बहुत तीब्र होती है आगे देखते हैं बाल्या वस्था का समय क्या माना गया है बहुत सारे मनुबै ग्यानिकों ने बाल्या वस्था का समय क्या माना है तो छे से बारा वर्स की आयू को बाल्या वस्था माना गया है आगे द बच्चे होते हैं वो समू में ज्यादा खेलना कूदना पसंद करते हैं है ना तो इसा मुहिक्ता की जो भावना होती है वो बच्चों में बहुत पाई जाती है बाल अवस्था में सामानिता बालक का व्यक्तित कैसा होता है ध्यान से देखिएगा बाल अवस्था में सामानित बालक का व्यक्तित कैसा होता है तो उसका एंसर है व्यक्तित बहिर मुखी होता है बालक का व्यक्तित कैसा होता है बहिर मुखी होता है भाईया यह प्रस्न जो है मतलब आपके लिए बेहद मतपूर्ण है यह स्रिंखला आपके पास जो है वो क्रम आई क्रम करके आती रहेगी हर 2-4 घंटे में संडे को आपको कम सकम इस स्विंकला के सभी वीडियो प्राप्त हुआ करेंगे हर दिन आपको 2-3 वीडियो बालमन विज्ञान के परियावरन के हिंदी के संस्कृत के गनित के अंग्रेजी के और जो है मतलब करेंट अफेर्स के सभी चीजों के मतलब वीडियो आज से प्राप्त होने लगेंगे आप मन लगा करके तैयारी करिए और स्टीडी माटेरियल अगर आपको लेना है तो स्टीडी माटेरियल लेने के लिए 97, 81, 83, 85 पर आप संपर्क कर सकते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे टीजीटी माता की जए तीजीटी माता की जए आपको टीजीटी में बहुत अच्छे प्रणाम देखने के लिए मिलेंगे निस्चिंत रहिए बेपिकर रहिए मस्त रहिए खुस रहिए ठीक है ना और चैनल पना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक कर दीजे और आपकी इच्छा हो तो चैनल वा को थोड़ा सा सब्सक्राइब करवा दीजा करिए और जो वीडियो को लाइ कर दिया करिए और सेयर कर दिया करिए धन्यवाद आसरी का दिन सुभू